हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं डोसा, जो कि एक हमारे व्यूअर की ही फरमाइश थी, जो कि हम भूल मतलब ध्यान से निकल गया कह दें, या फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम थी लाइट की वजह से, क्योंकि यहाँ लाइट आती जाती रहती है और डोसे बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, पहले बनाना होता है, ये सब करना होता है। तो देखिए ध्यान रखिएगा, यह पहले आप देख लीजिए कि हमने चावल और दाल को ओवरनाइट के लिए सोक करके रख दिया था। हम इसका रेशियो आपको बताए दे रहे हैं कि जैसे हमने लिया है चार स्पून चावल, तो उसी हिसाब से हमें एक स्पून उड़द की दाल ले लेनी है। तो रेशियो यही रखना है फोर इंटू वन का। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हमने धुल करके अच्छे से निकाल लिया है पानी से बाहर चावल को, और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। आपका अगर ग्राइंडर छोटा है तो आप दो बार में भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो देखिए हमने आधी एक ग्लास पानी लिया था, उसमें हमने हाफ ग्लास पानी ऐड कर दिया है और अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। देखिए स्मूथली पे पेस्ट बनाना है। तो ये देख सकते हैं हमने ग्राइंडर में डालकर अच्छे से पेस्ट बना लिया है। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, एकदम रनिंग रनिंग कंसिस्टेंसी है। तो ये देख सकते हैं इसी तरह से, ये देखिए थोड़ा सा बैटर देख सकते हैं, हमने हाथ पे भी लगा कर देखा है तो बहुत अच्छा एकदम स्मूथली पेस्ट बनकर तैयार हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, इसको रख देंगे आ, सात से आठ घंटे के लिए रख देंगे। तो ये गर्मियाँ हैं तो जल्दी हो जाता है फर्मेंटेशन, लेकिन अगर ठंडियाँ हैं तो उसमें टाइम लगता है फूलने में इसको। तो इसलिए गर्मियाँ हैं, गर्मियों में बना रहे हैं तो ये बहुत जल्दी हो जाएगा। अगर आप ठंडियों में बनाते हैं तो इसमें मेथी दानें ज़रूर डाल दें। तो देखिए हमने रख दिया है ढक करके। अब हम देख सकते हैं ये कि हमारा ये कैसा हो गया है। तो अब देखिए फूल कर अच्छे से हो गया है बैटर। तो देखिए एक बार और हम इसे फेंट लेंगे अच्छे से, इसमें नमक ऐड करेंगे क्योंकि अभी तक हमने नमक नहीं ऐड किया हुआ है, तो हम नमक ऐड कर लेंगे। अब ये देखिए फूल गया है अच्छे से, तो इसे हमें हम नमक ऐड करके मिक्स कर रहे हैं। और अब इसे क्या करेंगे, मिक्स करके एक तरफ रख देंगे साइड में। तो ये देखिए स्पैचुला पे हमारा कितने अच्छे से कोटिंग हो रही थी। तो इसी तरह से हम ढककर रख देंगे, तब तक हम बना लेंगे मसाला बैटर का। तो ये देख सकते हैं हमने अपना रख लिया है एक पैन, इसमें हम डाल देंगे ऑयल, मस्टर्ड ऑयल है इस वजह से आपको येलो दिख रहा होगा। ये डाल दिया हमने सरसों के बीज, बीज सीड्स, और डाल दिया ज़ीरा राई यानी। और अब हम इसमें देखिए ये आलू मैश करके डाल रहे हैं, और ये हमने मसाला नमक जो कि हमने वीडियो दे रखी है अपने चैनल पर, तो इसमें सारे मसाले ऐड हैं, तो हमने यही डाल दिया सिंपल। अगर आपके पास नहीं है तो आप अपने हिसाब से अपने टेस्ट के अनुसार मसाले ऐड कर सकते हैं। देखिए हमने इसमें प्याज नहीं ऐड किया है क्योंकि आप चाहें तो प्याज भी ऐड कर सकते हैं, हमारे बच्चों को प्याज नहीं मतलब अच्छा लगता है इसमें। तो इस तरह से हमने कम तीखा बनाया है, आप अपने हिसाब से तीखा भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हम करते हुए इसको मसल लेंगे अच्छे से, जिससे कि अच्छे से हमारे ये फ्राई हो जाएं। तो देखिए हमारा लगभग लगभग बैटर बन चुका है। इसमें हम डाल देंगे चाट मसाला। देखिए तुरंत चाट मसाला आप डाल दें तो उसमें जो खट्टापन होता है वो थोड़ा सा उड़ जाता है, क्योंकि खटा अगर गर्म कर दो तो खटास तो होती है थोड़ी सी कम हो जाती है। इस वजह से हमने लास्ट में डाल दिया है चाट मसाला और इसको मिक्स कर दिया है, गैस को कर दिया बंद और अलग निकाल कर रख लिया बैटर को। और ये देखिए फिर से हमने बैटर को फेंट लिया है इस, इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, अब चलिए तवा देख लेते हैं अपना। तो अच्छी सी हीट आ रही है। अब इस पर हम क्या करेंगे, पानी के छींटे मारेंगे जिससे कि इसकी हीट नॉर्मल हो जाए और इसे हम पोंछ देंगे। और देखिए अगर नॉन स्टिक तवे पर तेल मत लगाएं बिल्कुल, अगर तेल लगा देंगे तो डोसा चिपक जाएगा, फिर वो छूटेगा नहीं। देखिए एक लीटर भर के हमने डाल दिया है इस पर और हल्के हाथों से जेंटली एक एक तरफ से इस तरह से हम फैलाएंगे, आप देख सकते हैं। तो अच्छे से इसको फैला देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब इसे हम क्रिस्पी होने देंगे। देखिए हम एक तरीका बता रहे हैं आपको, बहुत अच्छा तरीका है, क्योंकि जैसे गेस्ट आने हैं तो आप इसे बना करके रख लीजिए। देखिए इस तरह से बहुत जल्दी, क्योंकि भाई गेस्ट आता है तो बैठना भी तो होता है उसके पास, तो इस तरह से बना कर रख लीजिए। हल्का सा देखिए उठने लगा है तो इस पर हम डाल देंगे ऑयल। और ये देखिए अच्छे से सॉफ्ट सिक करके तैयार हो गया है। तो अब इसको हमने उसको हटा कर रख लिया है। अब ये देखिए इसको भी दूसरा हमने डाल दिया है, इसको भी हम ऐसे ही रख फैला दिया है। और अब देखिए इस पर ऑयल डाल देंगे और अब इस पर क्या करेंगे, इसको भी हम सेंक लेंगे। देखिए बहुत क्रिस्पी नहीं करेंगे क्योंकि अभी हम एक तरीका बताएंगे आपको। तो इस तरह से देखिए सेक लिया है। तो देखिए ये भी सिक चुका है। इसको हम पलट कर भी सेक सकते हैं इस तरह से, आप चाहें तो आप पलट कर भी सेक सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो देखिए ये हमारा अच्छे से क्रिस्पी सिक चुका है। तो इसी तरह से लगभग सारे सेंक लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ से कच्चे होने का कोई सवाल ही नहीं है। तो दोनों तरफ से क्रिस्पी कर लिया है। अब ये लास्ट में बचा था बैटर, वो भी हमने ऐड कर दिया। देखिए थोड़ा सा बैटर कम पड़ गया था। तो अब ये देखिए तवे पर देख रहे हैं, अगर आप तुरंत बनाना चाहते हैं, तुरंत खाना चाहते हैं तो इस तरह से आप तवे पर बना सकते हैं। ये देख सकते हैं इस तरह से। और ये देखिए हमने सारे ऐसे नहीं बनाए हैं। अब देखिए क्या हमें करना है। तो ये हमारा तवे पर तुरंत बना दिया हमने इसको। और जो ला, लास्ट के हमने रखे थे डोसे, अब जैसे जब खाने वाले हो गए हैं, आ गए हैं पास में, तो उन्हें क्रिस्पी अच्छा लगता है। तो देखिए इस तरह से तवे पर हमने फिर से अपना डोसा बना हुआ डोसा रख दिया। और अब हम इस पर रखेंगे आलू मसाला और इसको हम क्रिस्पी कर लेंगे। तो देखिए क्योंकि आलू मसाला पहले से ही लगा के रख दो तो बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं। तो किसी को क्रिस्पी खाना हो तो आप ऐसे डोसा बनाकर रख लें और उसके बाद में इस पर तवे पर डालकर डोसे को हल्का सा गर्म कर लें, क्रिस्पी कर लें और ऊपर से आलू मसाला लगा करके इस तरह से रख दें। तो देखिए इसी तरह से हमने सारे बना करके रख लिए हैं। और अब हम करेंगे सर्व। देखिए हम डोसे ऐसे ही बनाते हैं कि पहले डोसे बना करके रख लिए और जब खाने वाले आ गए या हमें सर्व करना है तो बस फटाफट गर्म किया और आलू लगाया और दे दिया। तो ये इससे क्या होता है, जिसको क्रिस्पी खाना है वो क्रिस्पी खा सकते हैं और जिसको ऐसे ही खाना है सॉफ्ट वो ऐसे ही खा सकता है। तो ये हमने बताई ट्रिक एंड ट्रिक्स, ये हमारे घर की ट्रिक है। तो देखिए चलिए हम सर्व करते हैं। देखिए हमारे यहाँ चटनी वगैरह बच्चे नहीं खाते हैं, तो क्या है आलू का मसाला जो होता है बस उसी से खाते हैं। तो चलिए ये देखिए हमने सर्व कर रहे हैं, तो इसको हम आलू मसाला के साथ ही सर्व करेंगे। और आप चाहें तो आप इसके साथ हरी चटनी है, नारियल की चटनी है, ये चटनियाँ वगैरह बना सकते हैं, खा सकते हैं, मगर हम सिंपल सा आलू के साथ ही सर्व करेंगे। तो ये देख सकते हैं कितना यम्मी और कितना
है ये देखिएगा, इसकी आवाज़ सुनिएगा। ये इतना क्रिस्पी है डोसा हमारा कि आप आवाज़ सुन सकते हैं, ये देखिए।
तो आपने देखी कितना क्रिस्पी और कितना हाँ यम्मी है ये डोसा हमारा। तो अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share करिएगा और कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.